हेलो सुर्टेटने रोस में आप लोग का स्वागत है और आज मैं आप लोग को यहाँ पे ओपो के के वन का एक फुल कैमरा रिव्यू जो देने वाला हूँ और दोस्तों यह जो स्मार्टपोन ने रिसेंटली इंडिया में लाँच हुआ है 16,990 रुपी की प्राइस में 4GB RAM और 64GB storage और यह जो स्मार्टपोन है विसे काफी अपनी प्राइस के साबसे आपको अंडर डिस्टोर फिंगर्मिंट स्कैनन मिल जाता है एक AMOLED डिस्प्ले है बहुत ही स्लिम है बहुत ही ब्यूटिफिल से आपको डिजाइन मिलती है Snapdragon 660 वाल आपको processor भी मिल जाता है आप इसमें जो camera मिलता है वो वैसे काफी impressive है तो मैंने सुचा है चलो उसकी camera का review करते है और आप लोगो बता रही थी कि इसका camera आपको कितना अच्छा जो गोगो देखने को मिल जाता है आपको 16MP 2MP का dual rear facing camera मिलता है F1.7 का aperture जी हां तो low light में मतलब आपको बहुत ही अच्छी pictures मिलना चाहिए और साथ में आपको 4K वीडियो भी मिल जाता है और full HD के अंदर आपको यहापे EIS का भी support मिलता है rear camera के अंदर आपको यहापे 25MP के selfie भी देखने को मिल जाती है तो इस हिसाब से मैंने सोचार चलो उसके full camera review करते है और देखते है कि कितना अच्छा यह camera perform करता है यहापे मैंने इस बार जो वो camera review तोलगा सा different तरीके से किया हूँ मैं क्या किया हूँ कि इसके जितने पी pictures थे वो अपने computer में paste कर दिया हूँ उससे क्या होगा कि मैं आप लोगो detail में बता सकता हूँ directly zoom करके बता सकता हूँ कि picture की quality आपको कैसी जो वो देखने को मिलती है अगर आपको ऐसा पसंद आ रहा है तो आप मुझे बता देना comment करके तो next videos में मैं दूसरे phones के भी camera की review कुछ इस तरीके से ही करोगा तो जाटे मिस नहीं करते हैं और fundament से बढ़ते हैं इसके camera की तरफ और देखते हैं किसका camera आपको कितना अच्छा देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने एक dedicated folder पर आया हूँ OPPO K1 की camera का मैंने जो pictures लिया हूँ उस सारे अलगले folders में मैंने इनको separate कर दिया हूँ night के, indoor के, day के सब अलगले सबसे भिल हम शुरुआत करते है night sample से और आपको बता रहते हैं कि night में आपको कैसी quality मिलती है तो हम यहां से शुरू करते हैं और यह देखेंगे यह picture जो night में ली गई है और आप देखेंगे आपको picture की quality वैसे अच्छी मिलती है और PC से आपको भी दिखाने का फायदा यह होता है कि हम directly zoom कर सकते हैं आप देखेंगे इस तरीके से आपको एक अच्छा देखने का मौका मिलता है कि हाँ picture quality आपको कैसी मिल जाती है तो night के अंदर आप देखेंगे यह वाली picture वैसे काफी अच्छी निकल कराई है यह night selfie है आप देखेंगे इस तरह की आपको मिलती है हाँ selfie में आप देखेंगे थोड़ा बहुत आपको noise जो वह देखने को मिल रहा है ठीक टक से आपको night के अंदर selfie मिल जाती है और यह वाली देखेंगे यह भी बहुत अच्छी picture निकल कर आई है आप देखेंगे library जो है उसके उपर पूरा लिख्क्या रहा है यह भी देखेंगे यह भी आपको कुछ random sample जो वह देखने को मिल रहे है काफी अच्छी picture से यहाँ पर निकल कर आई है यह भी आप देखेंगे बहुत ही अच्छी picture से और यह वाली देखेंगे एक portrait shot night के अंदर ली गई है तो यहाँ पर कोई doubt नहीं है आप देखेंगे अच्छा कासा book है इसने जो वह background में किया है और picture भी वैसे काफी अच्छी निकल करा है यह देखेंगे यह night human portrait shot है तो इसके अंदर भी आप देख सकते हैं आपको कुछ इस तरफी की मिलती है quality आप देखेंगे edge detection भी वैसे काफी अच्छा है कोई issue यहाँ पे जो नहीं देखने को मिल रहा है अच्छी बात है night में भी इसने portrait shot अच्छे लिया है और यह देखेंगे selfie shot है night का तो हाँ इस बार वाली selfie थोड़ी ठीक लग रही अगर वो पहले वाली से अगर आप compare करते है हाँ थोड़ी light डेखेंगे इस तरफ से आ रही है तो properly यहाँ पे जो आप देख सकते लिया है यह शायद से without portrait shot है तो आप लोग कुछ इस तरीके का देखने को मिल रहा है और यह देखेंगे यह बहुत यह beautiful लग रही है आप देखेंगे detail कितना अच्छा है यहाँ पे जो उसने लिया इस तरफ देखेंगे तो बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यह वाला shot काफी सही लग रहा है और यह भी देखेंगे यह भी कुछ night shots है और यह भी random shots है कुछ लोग यहाँ पे जा रहे है आप देखेंगे अच्छा कास आपको यहाँ पे जो बहुत दिखाई दे रहा है तो यह मुझे अच्छा लग रहा है कि PC साब को मैं detail में जो बता सकता हूँ और यह भी कुछ night selfie है तोड़ा जूम करके आपको दिखा देखेंगे अच्छा है हलकल का noise आपको दिखेंगा लेकिन यह इतना भी तो चलता है क्योंकि night में आप selfie ले रहे है तो ठीक है और यह देखेंगे gate view of India है लेकिन यहाँ पर देखेंगे sky पे अब थोड़ा बहुत आपको noise यहाँ पर देख रहा है यह भी अच्छा है light से जो वो light के सामने इसने ख़़़े रहे के picture लिया है तो light का effect है रहा उसके बावजूद भी picture देखेंगे वैसे काफी अच्छी निकल करा रही है यह भी कुछ random shots है यह भी random shots है रास्टे के उपर देखेंगे आपको अगर मैं तोड़ा zoom करके दिखा दूँ तो इस तरह की से चीज़ी जो वो दिखाई दे रही है तो अच्छा है night samples अच्छे निकल के आई है मैं तोड़ा impress हूँ और यह कुछ इस तरफ से electric charging station का भी यहाँ पर जो वो देख सकते आप picture से और यह वाले कुछ random shots है अब यहाँ पर मैं video night sample की बात करूँ तो आप देखेंगे इस तरह की से आपको जो वो कुछ quality मिलती है वीडियो की night में अगर आप लेते है 25 मेगा पिसल की selfie है फुल HD वीडियो आप यहाँ पर जो रिकॉड कर सकते है तो देखेंगे quality वैसे आपको काफी अच्छी मिलती है हाला कि जो condition वहाँ पर जहाँ पर शूट किया है वहाँ पर अच्छी lightning है उसके साब से picture की quality वीडियो की quality पर आपको वैसे काफी अच्छी देखने को मिलती है तो हाँ अच्छा है detailing आप देख सकते हैं अच्छी देखने को मिल रही है और night के अगर आप देखेंगे selfie video samples तो वो मेरे सब से आपको थोड़ी अच्छी देखने को मिल जाती है उसके बाद अगर मैं यहाँ पर night के कुछ rear samples की बात करता हूँ वीडियो की तो आप देखेंगे आपको कुछ इस तरफी की quality मिलती है हाले कि यहाँ पर आप लोगो EIS मिल जाता है तो उसका अच्छी तरफी साफ फाइदा उठा सकते है और देखेंगे यहाँ पर कुछ इस तरफी की आपको quality night के अंदर मिल जाती है तो यह कुछ आपको इस तरफी की का मिल जाता है अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर कुछ day samples की तो दिन में विस इसने काफी अच्छे pictures लिया है आपको मैं यहाँ पर दिखा जाता हूँ सबसे पहले हम selfie portrait shots की बात करते हैं दिन की तो 25 Megapixel की selfie आप देखेंगे मैं कितना भी zoom करता हूँ आप देखेंगे quality देखेंगे बहुत अच्छी निकल कराई है मेरे सर पर जो निशान है और यहाँ पर देखेंगे मेरे नाक के पास यह सारी जो निशान है यह सारे चीज़े दिखाई दे रही है मेरे dark circles जो है उसमें भी देखेंगे जो चीज़े वो बराबर clearly दिखाई दे रही है तो यह अच्छा लगा मुझे detailing वे सापको बहुत अच्छी मिल जाती है और bookie देखेंगे background में काफी अच्छा लिया है तो आप देखेंगे बहुत ही अच्छा आपको यहाप जो देखने को मिल रहा है तो बहुत ही सही तरीके से लिया है beautification भी देखेंगे इसने अच्छी तरीके से अपनाया है और यह देखेंगे यहाँ पर भी अगर हम पैर के पास देखते इस तरफ और यह थोड़ा से एक random shot है अच्छा है यह वाले भी देखेंगे बहुत ही अच्छा आपको shots जो देखने को मिल रहे है तो मेरे साब से यार दिन के samples तो बहुत ही कमाल के निकल कर रहा है को आपको problem नहीं होनी चाहिए यह वाले देखेंगे मैं zoom करता हूँ और यह भी कुछ random shot से detailing देखेंगे आपको काफी अच्छी मिल जाती है यह गारी का number आपको हलका हलका दिख रहा होगा यह phone number दिख रहा है और बहुत सारी चीज़ आपको यहाँ पर जो दिख रही है और उसने उसके सामने खड़रे की picture लिया फिर भी आप देखेंगे आपको सारी चीज़े यहाँ पर जो दिखाई दे रही है और यह मैं वैसे काफी इंप्रेस हूँ इस वाले shots से और यहाँ पर आप देखेंगे यह वाले भी कुछ आपको इस तरह की की देखने को मिल जाते है तो बहुती बड़ी बात है और यह कुछ random selfie shot है आप देखेंगे without portrait इसमें भी detailing देखेंगे आपको बहुत इच्छी मिलती है वैसे यह मेरा दोस्ते साकिप तो confuse मत होना यह वाला देखेंगे यह वाला वैसे काफी कमाल का निकल कर आया है और यह देखेंगे zoom करते ज्यादा zoom करेंगे तो फटी जाएगा लेकिन आप देखेंगे आपको अच्छी detailing है आप जो देखने हो मिल जाती है यह वाला देखेंगे यह वी वैसे बहुत ही कमाल के निकल कर आया है तो वैसे आप दिन के samples बहुत ही कमाल के आपको मिल जाते है यह भी कुछ random shots है यह भी कुछ random shots है और यह भी selfie वैसे बहुत ही impressive है दिन की और मैं अगर आपके कुछ video की बात करता हूँ day की तो आप देखेंगे आपको बहुत ही अच्छी quality मिल जाती है और ये EIS का आपको support भी मिल रहा इसमें तो stabilization भी आपके आखों के सामने तो मेरे साब से दोस्तो camera की quality इसकी बहुत ही अच्छी है night की भी बहुत ही अच्छी samples ले आ है तो ठीक है और दिन के अगर मैं कुछ video samples की बात करता हूँ तो ये देखेंगे ये भी आपको कुछ इस तरगी का देखने को मिल जाता है तो detailing दिन के अंदर वैसे आपको काफ़ इच्छी मिलती है वैसे night पे अच्छा था लेकिन थोड़ा बैटर है दिन में अगर आप लेते video selfie तो आप देखेंगे फूल HD वीडियो है और detailing भी आप देखेंगे वैसे आपको काफ़ी इस तरीकी से देखेंगे sunlight के अगर against है या सामनी की तरफ है तो कैसे आपको quality मिल जाती है इंडोर शॉट्स की में बात करता हूँ तो अगर आप देखेंगे ये इंडोर शॉट्स है बहुत ही अच्छे है आप इसने डीटल कैप्चर के आप देखेंगे हलके जो धूल लगी हुई है यहाँ पर यह सारी चीज आपको सही तरीके से इसके वे सैंपल जो भी निकल कर आए वो बहुत ही कमाल के लगे है इसमें portrait shots लो, selfie के portrait shots वगेरा सब कुछ बहुत ही अच्छा है, detailing भी अच्छा है और उसमें आपको कोई issue नहीं होगी नाइट के भी आपको वैसे बहुत अच्छे pictures जो वो देखने को मिल रहे है considering जिस price में आपको ये phone मिलता है तो मेरे साथ से इसका camera भी आपको अच्छा मिलता है इसके features के अलावा भी तो अगर आपको ये video पसना आया तो ज़रूस इस video को like करिए और मुझे comment करके बताए कि आपको और क्या कुछ देखना इस phone के अपर मैं वो सारी चीज़े आप लोग के ले फ्यूचर में ले के आऊँगा मिलते आप से एक लिवड़ों में एक लिवड़ों के साथ till then have a great day and always keep smiling